मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको मेरी आने वाली नई वीडियोस मौसूल हो सके।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं dr mazhar waris। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना सेकंड हॉरोस्कोप, सेकंड ज़ोडिएक साइन, जिसे बुर्ज सौर कहा जाता है और इंग्लिश में इसे टॉरस कहते हैं। और ये तमाम प्रिडिक्शन जो हैं ये वेस्टर्न Astrology की बेसिस पर की जाती हैं। आप इसे अपने सन साइन या फिर असेंडेंट इसके मुताबिक देखेंगे तो ये एप्लीकेबल होंगे। ऐसा नहीं है कि आप इसको वैदिक के मुताबिक, वैदिक Astrology के मुताबिक अपने ज़ोडिएक साइन को देखें तो ये आपके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होंगे। तो इनके ज़ोडिएक साइन को देखते हैं कि ऐसे अफराद जो 20 अप्रैल से 20 मई के दौरान पैदा होते हैं उनका ताल्लुक बुर्ज सौर से होता है, और ऐसे अफराद जो इस टाइम पीरियड में पैदा होंगे उन्हीं का ताल्लुक बुर्ज सौर से होगा। और इनके रूलिंग प्लेनेट की बात करें तो रूलिंग प्लेनेट इनका वीनस, जिसे ज़ोहरा कहा जाता है। और लकी कलर की बात करें तो लकी कलर इनका ऑफ वाइट होता है। और अगर लकी नंबर की बात करें तो लकी नंबर इनका 6 है। और अगर हम इनके लकी स्टोन की बात करें तो लकी स्टोन इनका डायमंड, और अगर कोई डायमंड नहीं पहन सकता तो वो वाइट क्रिस्टल जो है वो भी लोग यूज़ करते हैं, आ, इतने ज़्यादा कॉस्टली नहीं होते, वो भी आप पहन सकते हैं। और अगर हम इनके लकी डे की बात करें तो लकी डे इनका फ्राइडे शुमार किया गया है। तो इनके लिए देखते हैं जुलाई 2021 के अंदर स्टार की जो पोजीशन है वो क्या रहेगी। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो इनकी जो फोकस ऑफ अटेंशन रहेगा इस माह के अंदर, वो टोटल इनका फोकस होगा इनके घरेलू मामलात के ऊपर। और घरेलू मामलात के हवाले से जो प्रॉब्लम्स, जो टेंशन, जो डिप्रेशन, जो सिचुएशन चल रही है, वो टेंशन डिप्रेशन वाला माहौल ख़त्म हो सकेगा और इस सिचुएशन से आप बाहर निकल सकेंगे। घर के हालात, घर का इन्वायरमेंट अच्छा हो सकेगा। वालदा की हेल्थ के हवाले से आपके लिए ये मंथ बहुत अच्छा रहेगा। उनसे रिलेशनशिप के हवाले से, घर के इन्वायरमेंट के हवाले से ये आपके लिए टाइम पीरियड बहुत अच्छा रहेगा। ये मंथ आपके लिए बहुत सी खुशियाँ लाएगा। अब अगर हम इनकी फाइनेंशियल पोजीशन की बात करें तो फाइनेंशियल पोजीशन के हवाले से इनका जो सेकंड हाउस का लॉर्ड है वो इनके सेकंड हाउस के अंदर ही मौजूद है। यानी ऐसे अफराद जो आ, काम करते हैं, अकाउंटेंट हैं, स्टॉक एक्सचेंज से रिलेटेड जिनके काम हैं और बैंक से रिलेटेड काम है, कंसल्टेंसी करते हैं, उनके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। ये मंथ का यकम से 11 जुलाई तक इस टाइम पीरियड में आप अपने फाइनेंशियल डिसीजन ले सकते हैं। ये फाइनेंशियल डिसीजन आपके लिए मुस्तकबिल में बहुत ही खुशियाँ और कामयाबियाँ लाएंगे। और अगर हम देखें तो 12 जुलाई से इनके जो सेकंड हाउस का लॉर्ड है वो थर्ड में चले जाएगा। इनके रिसोर्सेज जो हैं अब वो फिर अगर ये कोई पेमेंट्स वगैरह इनको मिलनी है चेक्स की सूरत में, तो ये फिर 12 जुलाई के बाद इस तरह के ये चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन यकम से 11 जुलाई तक जो भी आप काम करें उसको पेमेंट पे करें। उसके बाद 12 जुलाई से आप अपने चेक से इस तरह के जो मैटर्स हैं उसको आप कर सकते हैं। आप अपने एग्रीमेंट कर सकते हैं, अपने कोई विल, इस तरह की सिचुएशन आप कर सकते हैं। और अगर इनकी बात करें इनकी एजुकेशन की, एजुकेशन के पर्सपेक्टिव में ये आपके लिए जो मंथ है ये बहुत अच्छा रहेगा, स्पेशली आपके लिए ये कम से 11 जुलाई। इस दौरान अगर आपके कोई रिज़ल्ट अनाउंस होता है तो वो आपके लिए बहुत पॉजिटिव होगा, आपको एडमिशन मिल सकता है, आपके अच्छे मार्क्स आते हुए नज़र आ रहे हैं और महबूब से जो ताल्लुकात हैं ये भी आपके बहुत अच्छे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि फिफ्थ हाउस का लॉर्ड जो है ये भी अच्छी पोजीशन में है और यहाँ पर आपके लिए बहुत सी चीज़ें पॉजिटिव होने जा रही हैं एज़ कंपेयर टू ऐसे अफराद जो शोबिज़ से वाबस्ता हैं या सोशल मीडिया पे काम करते हैं, उनके लिए बहुत पॉजिटिव रहेगा। अब हम बात करते हैं इनकी मैरिज की, इनकी निकाह की, इनके रिश्ते की। इस हवाले से अगर हम देखें तो इनके सेवन्थ हाउस का लॉर्ड इनके फिफ्थ बुर्ज में पड़ा है, चौथे घर में, और साथ ही इनका फर्स्ट हाउस का जो लॉर्ड है वो भी कंबाइन हुआ हुआ है, जिसे कंजक्शन यानी किरान कहते हैं। तो यहाँ पर 100% इनकी लव मैरिज के चांसेस बने हुए हैं। अगर आप इस टाइम पीरियड को यूटिलाइज़ करें तो 13 और 14 जुलाई ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा, बहुत अच्छा टाइम पीरियड होगा। इसमें निकाह करना, शादी करना बहुत मुबारक रहेगा। जो इस टाइम पीरियड में शादी करेंगे उनकी मैरिटल लाइफ बहुत अच्छी होगी, उनका लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप चलेगा, ज़िंदगी की खुशियाँ, अज़दवाजी खुशियाँ उनको नसीब हो सकेंगी। इसी तरीके से इसी टाइम पीरियड में शादी करना बहुत बेस्ट रहेगा, निकाह कर सकते हैं। और ऐसे अफराद जो बिज़नेस करना चाहते हैं उनके लिए भी ये टाइम पीरियड बहुत अच्छा रहेगा। इस टाइम पीरियड में आपका बिज़नेस ग्रो करेगा, बिज़नेस के मामला बेहतर रहेंगे, पार्टनरशिप करना बहुत अच्छा रहेगा।
अब हम बात करते हैं इनकी फ़ॉरेन में ट्रैवल। फ़ॉरेन में ट्रैवल के हवाले से थोड़ा सा आपके डिले, आपको थोड़ा सा सब्र करना चाहिए, क्योंकि जो सैटर्न है ये रेट्रोग्रेड हुआ हुआ है आपके टेंथ हाउस में, ये नाइन्थ और टेंथ का कंबाइंड लॉर्ड है। यहाँ पर आपको अपनी जॉब के ऊपर भी बहुत ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। जॉब के ऊपर स्ट्रेस, वर्क टेंशन और बदगुमानी, इस तरह की सिचुएशन आप महसूस करेंगे। लेकिन आप इस चीज़ को परेशान नहीं होना, आपने बदगुमानी से बचना है। दोस्तों, आपने सदका करना है हफ्ते वाले दिन। हफ्ते वाले दिन सदका करने से इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात मुबारक आपको महफूज रखेगी। और अल्लाह ताला का नाम या हय्यो या क़य्यूम, इसको सौ मरतबा अव्वल आखिर तीन तीन मरतबा दुरूद पाक पढ़ के इसको कीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह के रब, रब्बुल रब्बुल इज़्ज़त के फजल करम से आप इसकी नहुसत से महफूज रह सकेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।